अबे ओ लक्कड़ बग्गे की औलाद।
ये गंगा प्रसाद का लौंडा पगला गया साला।
तो दोस्तों ठीक 17 साल पहले यानी कि साल सन 2007 में बॉलीवुड से आई थी एक बड़ी ही जबरदस्त कॉमेडी फिल्म हे बेबी, जिसमें आपको सुपरस्टार akshay kumar के साथ रितेश देशमुख और फरदीन खान नजर आए थे, जिन्होंने 2009 के बाद फिल्मों से संन्यास ले लिया था और अब पूरे 15 साल बाद ये एक बार फिर कमबैक कर रहे हैं, वो भी सुपरस्टार akshay kumar के साथ एक और जबरदस्त कॉमेडी सस्पेंस फिल्म के साथ जिसका नाम है khel khel mein. जी हाँ दोस्तों, और अगर आप भी इस फिल्म का इंतजार बेसब्री के साथ कर रहे हैं तो आप सभी के लिए इस फिल्म से जुड़ी बहुत ही एक्साइटिंग खबर सामने आ गई है। तो कब तक रिलीज होने वाली है फिल्म, फिल्म की स्टार कास्ट कौन कौन है, फिल्म को डायरेक्ट कौन कर रहा है, सारी बातों के बारे में बात करेंगे, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो हेलो दोस्तों, My talks के एक और न्यू एपिसोड में आपका स्वागत है। तो दोस्तों फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं मुदस्सर अजीज, जो कि कॉमेडी फिल्में बनाने के लिए जाने जाते हैं, और यही khel khel mein फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं जो कि एक कॉमेडी फिल्म रहने वाली है, जिसमें akshay kumar, फरदीन खान, एमी, वानी कपूर और तापसी पन्नू नजर आने वाली है। और दोस्तों हाल ही में फिल्म की शूटिंग खत्म हो चुकी है, फिल्म रैप अप हो चुकी है, जिसके बारे में फिल्म मेकर्स ने अनाउंस कर दिया है। और खबरों की माने तो फिल्म मेकर्स इस फिल्म को दिवाली पर लेकर आने वाले हैं। और बात करें टीजर ट्रेलर की तो दोस्तों उसके लिए आपको 3 से 4 महीने का वेट करना होगा। जी हाँ दोस्तों, और ये फिल्म बहुत ही खास रहने वाली है, जिसमें akshay kumar और फरदीन खान पूरे 17 साल बाद एक साथ फिर नजर आने वाले हैं। दोनों की ही कॉमिक टाइमिंग को बहुत पसंद किया जाता है फिल्मों में, जहां akshay kumar कॉमेडी किंग है, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है, तो वहीं फरदीन खान ने भी all the best, no entry और हे बेबी जैसी न जाने कितनी ही कॉमेडी फिल्में दी हैं जिन्हें आज भी पसंद किया जाता है। अब दोस्तों 15 साल तक गायब रह चुके फरदीन खान एक बार फिर कमबैक कर रहे हैं khel khel mein फिल्म के साथ, जिसमें akshay kumar, एमी, वानी कपूर और तापसी पन्नू नजर आने वाली है। तो दोस्तों आप इस फिल्म को लेकर कितने एक्साइटेड है कमेंट करके जरूर बताएं। और साथ ही आपको क्या लगता है akshay kumar और फरदीन खान की जोड़ी एक बार फिर 17 साल बाद धमाल मचा पाएगी? अपनी राय कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और मूवी से रिलेटेड ऐसी मजेदार अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं मिलता हूं आपको नेक्स्ट अपडेट के साथ।